hello friend, kaise ho? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप लोग भी लेना चाहते हैं अपने लिए best smartphone पंद्रह हजार रुपए से कम प्राइस में, वो भी june के महीने में, तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को टॉप फाइव ऐसे स्मार्टफोन बताने जा रहा है जिसमें आपको बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। वही ये सारे स्मार्टफोनों में आप लोगों को फिर वो चाहे उसका कैमरा हो या उसकी बैटरी हो या उसका परफॉर्मेंस, हर मामले में आप लोगों को बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोनों में फिफ्थ नंबर पे जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है Realme की तरफ से, Realme का 5 Pro। इस स्मार्टफोन के अगर प्राइस की हम बात करें तो चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की शुरुआती कीमत में आप लोग इस स्मार्टफोन को फ्लिपकार्ट से आसानी से बाई कर सकते हैं। वैसे तो यह स्मार्टफोन काफ़ी पुराना हो गया, पर आपको बता दें सिर्फ अपने प्राइस और स्पेसिफिकेशन की वजह से यह स्मार्टफोन अभी भी लिस्ट में शामिल है। वहीं इस स्मार्टफोन का अगर स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में एंड्रॉयड नाइन पाई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ परफॉर्मेंस की अगर बात करी जाए तो Realme के 5 Pro में आप लोगों को ऑक्टा कोर वाला 2.3 गीगाहर्ट्ज प्लस 1.7 गीगाहर्ट्ज वाला Qualcomm Snapdragon 712 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। तो मतलब पंद्रह हजार रुपये से कम प्राइस में आप लोगों को इस स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस के मामले में कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली। इसके साथ साथ मल्टीटास्किंग की अगर बात करी जाए तो Realme के 5 Pro में आप लोगों को सिक्स जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाती है। Realme के 5 Pro के अगर डिस्प्ले की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 6.3 इंच की एक आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 409 का पीपीआई देखने को मिल जाता है। मतलब पीपीआई आप लोगों को इस स्मार्टफोन में काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इस स्मार्टफोन को जो डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छी निकल के आती है। वही कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो कैमरे के मामले में Realme के 5 Pro में आप लोगों को बैक में क्वाड रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन हमारा प्राइमरी कैमरा निकल के आता है वो 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बाकी के तीन कैमरे आप लोगों को eight plus two plus two megapixel के देखने को मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए Realme के 5 Pro में आप लोगों को 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब यह स्मार्टफोन परफॉर्मेंस के साथ साथ आप लोगों को बेटर कैमरा भी देखने को इस स्मार्टफोन में मिल जाता है। वहीं बैटरी की अगर बात करी जाए तो Realme के 5 Pro में आप लोगों को 4035 एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ इस स्मार्टफोन में वोक चार्जिंग 3.0 का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। वहीं Realme का 5 Pro भी आप लोगों को यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ देखने को मिल जाता है। तो मतलब पंद्रह हजार रुपये से कम प्राइस में इस स्मार्टफोन में आप लोगों को बहुत कुछ देखने को मिल जाता है। सिर्फ इसी वजह से यह स्मार्टफोन फिफ्थ नंबर पर बना हुआ है। टॉप फाइव स्मार्टफोन में फोर्थ नंबर पे जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है Honor की तरफ से, Honor का 9x Pro। यह स्मार्टफोन लेटेस्ट में ही लॉन्च हुआ हुआ है। इस स्मार्टफोन का अगर प्राइस की हम बात करें तो चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की शुरुआती कीमत में आप लोग इस स्मार्टफोन को फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। वैसे इस स्मार्टफोन को आप लोगों को बाई करने के लिए नोटिफाई करना पड़ेगा फ्लिपकार्ट में जाके ईमेल आईडी को डाल के। वही Honor 9x Pro के अगर स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को एंड्रॉयड 9 पाई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके साथ Honor के 9x Pro के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को ऑक्टा कोर वाला 2.6 गीगाहर्ट्ज प्लस 1.9 गीगाहर्ट्ज वाला हाई सिलिकॉन किरिन का एट सीरीज का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि गेमिंग के मामले में और परफॉर्मेंस के मामले में इस स्मार्टफोन से आप लोगों को काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है। वही मल्टीटास्किंग की अगर बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को सिक्स जी बी की रैम और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाती है। वहीं डिस्प्ले की अगर बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में हॉनर के नाइन एक्स प्रो में आप लोगों को सिक्स पॉइंट फाइव नाइन इंच की एक बड़ी आई पी एस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको थ्री नाइन वन का पी पी आई भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब डिस्प्ले और परफॉर्मेंस के मामले में इस स्मार्टफोन में आप लोगों को बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। वही कैमरे सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो कैमरे के मामले में हॉनर के नाइन एक्स प्रो में आप लोगों को forty eight plus eight plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। वहीं हॉनर के नाइन एक्स प्रो में आप लोगों को फ्रंट में एक पॉपअप कैमरा देखने को मिल जाता है। तो मतलब अगर आप लोग पंद्रह हजार रुपये से कम प्राइस में कोई अच्छा परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, वो भी पॉपअप कैमरे के साथ, तो ये आपके लिए हॉनर का नाइन एक्स प्रो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। वही हॉनर के नाइन एक्स प्रो के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को फोर थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। फास्ट चार्जिंग के साथ साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। टॉप फाइव स्मार्टफोनों में थर्ड नंबर पे जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है सैमसंग की तरफ से, सैमसंग गैलेक्सी M30s। वैसे एक टाइम हुआ करता था जब सैमसंग के स्मार्टफोन बहुत कम लिस्ट में शामिल हुआ करते थे, क्योंकि आप लोगों को ज़्यादा ज़्यादा प्राइस में कम स्पेसिफिकेशन सैमसंग के स्मार्टफोन में देखने को मिल जाते थे। पर जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता गया, कंपटीशन तेज हो गया और सैमसंग भी इस लिस्ट में शामिल होने लगा। अब बहुत सारे स्मार्टफोन में आप लोगों को सैमसंग के कम प्राइस में अच्छे स्पेसिफिकेशन देखने में मिल जाते हैं। सिर्फ इसी वजह से सैमसंग गैलेक्सी का M30s अभी थर्ड नंबर पे बना हुआ है पंद्रह हजार रुपये के प्राइस में। वही सैमसंग गैलेक्सी M30s के अगर स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को एंड्रॉयड नाइन पाई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सैमसंग गैलेक्सी M30s के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को ऑक्टा कोर वाला 2.3 गीगाहर्ट्ज प्लस 1.7 गीगाहर्ट्ज वाला सैमसंग का एक्सिनॉस 9 ऑक्टा का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। तो मतलब इस स्मार्टफोन में सैमसंग के M30s में आप लोगों को अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। वही मल्टीटास्किंग की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी M30s में आप लोगों को फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ डिस्प्ले की अगर बात करी जाए तो डिस्प्ले के मामले में इस स्मार्टफोन ने काफी अच्छा काम किया हुआ है। सैमसंग गैलेक्सी M30s में आप लोगों को 6.4 इंच की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 395 का पीपीआई भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब अगर आप लोग पंद्रह हजार रुपये से कम प्राइस में कोई अच्छा परफॉर्मेंस के साथ साथ एक एमोलेड डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो सैमसंग गैलेक्सी M30s आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इसके साथ साथ कैमरे की अगर बात करी जाए तो Samsung Galaxy M30s में बैक में ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन हमारा प्राइमरी कैमरा निकल के आता है वो 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बाकी के दो कैमरे आप लोगों को 8 प्लस 5 मेगापिक्सल के देखने को मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब पंद्रह हज़ार रुपये से कम प्राइस में यह स्मार्टफोन अपने कैमरे के मामले में भी आप लोगों को बेटर परफॉर्मेंस देने वाला। वहीं बैटरी की अगर बात करी जाए तो बैटरी के मामले में यह स्मार्टफोन सारे स्मार्टफोन से आगे निकल जाता है, क्योंकि सैमसंग गैलेक्सी M30s में आप लोगों को सिक्स थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। फास्ट चार्जिंग के साथ साथ आप लोगों को यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो मतलब पंद्रह हज़ार रुपये से कम प्राइस में इस स्मार्टफोन में आप लोगों को कई प्लस पॉइंट देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, बिग बैटरी देखने को मिल जाती है, 48 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है, वो भी सब कुछ पंद्रह हज़ार रुपये से कम के प्राइस में। टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन में सेकंड नंबर पे जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है Xiaomi की तरफ से। तो अगर आप लोग पंद्रह हजार रुपये से कम प्राइस में एक परफॉर्मेंस के साथ साथ बेस्ट कैमरा फोन लेने चाहते हो तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। Redmi का Note 9 Pro, इस स्मार्टफोन का अगर प्राइस की हम बात करें तो बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये की शुरुआती कीमत में आप लोग इस स्मार्टफोन को ऑनलाइन यानी फ्लिपकार्ट से आसानी से बाई कर सकते हैं। वही Redmi के Note 9 Pro के अगर स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को latest Android operating system Android ten Q का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही परफॉर्मेंस की अगर बात करिए तो परफॉर्मेंस के मामले में यह स्मार्टफोन आप लोगों को काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। Redmi के Note 9 Pro में आप लोगों को 2.3 गीगाहर्ट्ज़ प्लस 1.8 गीगाहर्ट्ज़ वाला Qualcomm Snapdragon 720G का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। तो मतलब अगर आप लोग भी एक Qualcomm का स्मार्ट Qualcomm का प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हो, वो भी एक बेस्ट कैमरे के साथ, तो ये आपके लिए एक बेटर ऑप्शन हो सकता है। वहीं मल्टीटास्किंग की अगर बात करी जाए तो Redmi के Note 9 Pro में आप लोगों को फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है। वहीं डिस्प्ले की अगर बात करी जाए तो Redmi के Note 9 Pro में आप लोगों को 6.67 इंच की एक बड़ी आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 395 का पीपीआई भी देखने को मिल जाता है। वहीं कैमरे की अगर बात करी जाए तो Redmi के Note 9 Pro में आप लोगों को बैक में क्वाड रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन हमारा प्राइमरी कैमरा निकल के आता है वो 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बाकी के तीन कैमरे आप लोगों को 8 प्लस 5 प्लस 2 मेगापिक्सल के देखने को मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए Redmi के Note 9 Pro में आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब अगर आप लोग भी पंद्रह हज़ार रुपये से कम प्राइस में एक परफॉर्मेंस के साथ साथ बेस्ट कैमरा फोन लेने के लिए सोच रहे हो तो ये एक बेटर ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। वही Redmi के Note 9 Pro के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 5020 एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ आप लोगों को फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं यह स्मार्टफोन भी आप लोगों को यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग पंद्रह हज़ार से कम प्राइस में एक अच्छा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं परफॉर्मेंस के साथ साथ बेस्ट कैमरा और बेस्ट बैटरी बैकअप वाला, तो ये आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकता है।
टॉप फाइव स्मार्टफोनों में फर्स्ट नंबर पे जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है रियलमी की तरफ से, रियलमी का 6। अगर आप लोग भी एक बेस्ट ऐसा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं जिसमें आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाए, अच्छा खासा प्रोसेसर के साथ साथ आप लोगों को बेस्ट कैमरा भी देखने को मिल जाए, तो ये आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकता है। तो चलिए जानते हैं realme 6 के क्या है स्पेसिफिकेशन। स्पेसिफिकेशन की अगर बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को latest Android operating system Android ten Q का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही परफॉर्मेंस की अगर बात करी जाए तो रियलमी के 6 में आप लोगों को ऑक्टा कोर वाला 2.05 गीगाहर्ट्ज प्लस 2 गीगाहर्ट्ज वाला मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी टी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि गेमिंग के मामले में यह स्मार्टफोन काफ़ी दमदार निकल के आता है। वही मल्टीटास्किंग की अगर बात करी जाए तो रियलमी के 6 में आप लोगों को फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाती है। Realme 6 की अगर डिस्प्ले की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 6.5 इंच की एक आईपीएस बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 403 का पीपीआई भी देखने को मिल जाता है। वैसे realme 6 को फर्स्ट नंबर पर रखने का एक रीजन ये भी बन जाता है क्योंकि इस स्मार्टफोन की जो डिस्प्ले है वो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है, जो कि और किसी स्मार्टफोन में आप लोगों को देखने को नहीं मिलती। सिर्फ इसी वजह से इसका परफॉर्मेंस और इसकी 90 हर्ट्ज रिफ्रेश वाली डिस्प्ले की वजह से यह स्मार्टफोन नंबर 1 पे बना हुआ। वही realme 6 के अगर कैमरे सेगमेंट की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में बैक में क्वाड रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको मेन कैमरा जो प्राइमरी हमारा निकल के आता है वो 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बाकी के तीन कैमरे आप लोगों को eight plus two plus two megapixel के देखने को मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए इस स्मार्टफोन में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब इस स्मार्टफोन से आप लोग कैमरे के मामले में भी बैक से अच्छी खासी फोटो क्लिक कर सकते हैं। इसके Realme 6 की अगर बैटरी की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 4300 एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। फास्ट चार्जिंग के साथ साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब अगर आप लोग पंद्रह हज़ार रुपये से कम प्राइस में कोई ऐसा स्मार्टफोन लेने के लिए सोचे जिसमें आपको बेटर परफॉर्मेंस के साथ साथ बेटर कैमरा भी देखने को मिले, एक अच्छी खासी डिस्प्ले देखने को मिले, तो realme 6 आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकता है। वैसे तो टॉप 5 पांचों स्मार्टफोन अपने प्राइस रेंज के हिसाब से आप लोगों को बेटर ही परफॉर्मेंस देते हैं, क्योंकि किसी स्मार्टफोन में कुछ अच्छा देखने को मिलता है, किसी स्मार्टफोन में कुछ अच्छा देखने को मिलता है। पर हाँ, सारे स्मार्टफोन अपने परफॉर्मेंस के मामले में यानी और स्पेसिफिकेशन के मामले में पंद्रह हज़ार रुपये से कम प्राइस में आप लोगों को बिल्कुल भी निराश नहीं करने वाले, क्योंकि इस लिस्ट को बनाने के लिए बहुत सारे स्मार्टफोन को देखा, उसके बाद ही समझ में आया कि इस लिस्ट में पांच ऐसे स्मार्टफोन कौन से शामिल होने चाहिए जिसमें आपको हर मामले में अच्छा खासा परफॉर्मेंस ही देखने को मिल सके। तो अगर आप लोगों की टॉप 5 स्मार्टफोन की लिस्ट कैसी लगी हो और अपने हिसाब से बताइए कि इस लिस्ट में क्या क्या चेंज होना जरूरी, प्लीज़ हमको हमारे कमेंट में आके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह के टेक और टेक्नोलॉजी और स्मार्टफोन के वीडियो ही लाते रहते हैं।